हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए January 2022 की Love Tarot Reading। तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, दूसरी बात, इस रीडिंग को आप एज गाइडेंस ही लें, क्योंकि जब भी, भी हम कोई रीडिंग देखते हैं तो हम इस उम्मीद के साथ देखते हैं कि भाई हमें अच्छा अच्छा सुनने को मिलेगा। और देखिए, ज़िंदगी सिर्फ खुशियाँ या फिर अच्छी अच्छी चीज़ें नहीं हैं, ज़िंदगी खट्टा मीठा है। और देखिए, जब हम जो भी इश्यूज़ हैं इनसे भागते हैं तभी ये इश्यूज़ हमारी लाइफ में बढ़ते भी हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैं आपको यही कहूँगी कि अगर रीडिंग में आपको वही सुनने को मिलता है जो आप चाह रहे हैं अपनी ज़िंदगी से तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आपको कुछ और सुनने को मिलता है तो आप उसको सुन के मायूस ना हों, आप उस रीडिंग में से गाइडेंस लें। क्योंकि देखिए, मेरा मानना है कि टैरो, Astrology ये ज़्यादा गाइडेंस के लिए होते हैं। तो फिर से देखिए, इस रीडिंग को आप एज प्रिडिक्शन ना लें, आप ये ना सोचें कि जो मैम ने कहा ये होगा ही होगा। देखिए, वो एक पॉसिबिलिटी है, या मैं कह सकती हूँ कि जो आपकी अभी एनर्जीज़ हैं उसके बेसिस पे वो एक पॉसिबल आउटकम है। लेकिन अगर आपको वो नहीं अच्छा लग रहा है तो आप अपनी करंट लाइफ की एनर्जीज़ में चेंजेस ला के फ्यूचर को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे जब भी, भी हम एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं तो सबसे पहले हम गूगल मैप में देख लेते हैं कि कौन सा रास्ता क्लियर है, और जिस रास्ते में ट्रैफिक होता है हम उसको अवॉइड करते हैं। ऐसे ही आप इस रीडिंग को गूगल मैप की तरह लें, जहाँ पे भी कुछ इश्यूज़ आपको दिख रहे हैं तो उसको कैसे आप इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे आप बेटर कर सकते हैं, उस पर आप फोकस करेंगे तो देखिए आप अपनी एनर्जीज़ को या फिर अपने फ्यूचर को भी बेटर बना पाएंगे। तो इसी के साथ हम January 2022 की रीडिंग शुरू करते हैं। तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि January 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जनवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Capricorns, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है सेवन ऑफ कप्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर जनवरी स्टार्टिंग में किसी चीज़ को लेकर एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे आप एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए, ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए इस you know distracted energies के रीजंस डिफर कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको कोई डिसीजन लेना है, कोई चॉइस लेनी है, और कहीं you know एक चीज़ पे फिर से मैं कहूँगी कि आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, आप एक चीज़ के बारे में सोचते हैं तो दूसरा ऑप्शन आपके माइंड में आता है, आप दूसरे ऑप्शन के बारे में सोचते हैं तो तीसरा ऑप्शन आपके माइंड में आता है। ऐसे बहुत सारे थॉट्स, बहुत सारे ऑप्शंस, बहुत सारी चॉइसेस आपके माइंड में चलती हुई दिख रही हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए प्रॉमिस का कार्ड कहता है कि बहुत सारे Capricorns के लिए हो सकता है कि कोई प्रॉमिस, कोई वादा या तो आपने आपके पार्टनर के साथ किया या फिर आपके पार्टनर ने आपके साथ किया, उसी को ही लेकर अगेन मैं कहूँगी कि एक डिसीजन, एक चॉइस या तो आप करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर उसी से ही रिलेटेड एक सोच आपके माइंड में चल रही है। और फिर से मैं कहूँगी देखिए आप सोचते हुए ज़्यादा दिख रहे हैं, आप कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं या फिर एक्शन इनिशिएटिव्स मिसिंग दिख रहे हैं। लेकिन कहीं मिड जनवरी या फिर जनवरी मंथ के लिए यहाँ पे वॉच वेरी सून का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर आप इम्पल्सिव होते हुए दिख रहे हैं, कहीं you know एक जल्दबाजी करना चाह रहे हैं या जल्दबाजी में दिख रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन वॉच वेरी सून के ऊपर यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप हो सकता है अपने पार्टनर के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप चाह रहे हैं, एक कमिटमेंट चाह रहे हैं, एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी चाह रहे हैं और इससे ही रिलेटेड इश्यूज, मसले हो रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड एक इम्पल्सिव एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं फैमिली का भी कार्ड होता है, कहीं क्लोज वन, लव वंस का भी कार्ड होता है और ये कार्ड रिवर्स है तो कहीं इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी कि कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि फैमिली इतनी सपोर्टिव नहीं हो रही है, कुछ के लिए हो सकता है कि फैमिली की तरफ से इंटरफेरेंस है, इन्वॉल्वमेंट है। और देखिए ये किसी की भी फैमिली हो सकती है, कुछ Capricorns की हो सकती है, कुछ Capricorns के पार्टनर की हो सकती है, जिसकी वजह से अगेन कुछ मसले, कुछ इश्यूज़ रहते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए एंड ऑफ जनवरी या फिर से जनवरी मंथ के लिए ही यहाँ पे on the horizon and strength reverse के कार्ड्स कहते हैं कि आपको ऐसा लग सकता है कि भाई अपनी मंजिल के इतने करीब आने के बाद ये सब इश्यूज़, ये सब मसले हो रहे हैं। और देखिए कुछ चैलेंजेस भी रहते हुए दिख रहे हैं जिसकी वजह से या अदरवाइज़ एक फ्रस्ट्रेशन, एक गुस्सा बहुत ज़्यादा आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। या मैं कह सकती हूँ कि आप अपनी मंजिल के बहुत करीब पहुँच गए हैं और यहाँ पे चैलेंजेस आपको मिल रहे हैं, कुछ इश्यूज़, कुछ मसले मिल रहे हैं और आप कहीं पेशेंस और सब्र के साथ इन चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं। कुछ एक्वेरियस के लिए लिटरली हो सकता है, सॉरी कुछ Capricorns के लिए लिटरली हो सकता है कि पीछे आपने बहुत सब्र, बहुत पेशेंस के साथ काम लिया और अब आपको लग रहा है कि भाई अब you know उतनी पेशेंस आप नहीं रख सकते हैं। और फिर से देखिए फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन, एंगर रहता हुआ दिख रहा है।
और अब देखते हैं Capricorns की आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज हैं। देखिए आपके पार्टनर के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं king of pentacles reverse and winter. और देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करने की बात करते हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ Capricorn के पार्टनर के लिए हो सकता है कि प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होना चाह रहे हैं लेकिन नहीं हो पा रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि ओवर प्रैक्टिकल ओवर रियलिस्टिक हो रहे हैं और बहुत एक कोल्ड सी एनर्जीज उनकी दिख रही हैं, जहाँ पे इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स कहीं मिसिंग दिख रहे हैं। और देखिए कहीं मिड जनवरी के लिए यहाँ पे fire in my soul inspiration का कार्ड कहता है कि स्टार्टिंग जनवरी या फिर हो सकता है कि कुछ टाइम से जो इमोशंस, जो फीलिंग्स, जो सेंटिमेंट्स मिसिंग थे वो कहीं रिवाइव हो सकते हैं। कहीं आपके पार्टनर मन ही मन आपके लिए, इस रिलेशनशिप के लिए, या फिर हो सकता है कि उनकी पर्सनल लाइफ में कोई चीज़ है उसके लिए एक एक्साइटमेंट, एक एंथुजियाज़म महसूस कर रहे हैं। और देखिए इसी वजह से या अदरवाइज़ भी यहाँ पे एट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को छोड़ के आगे बढ़ रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए सब Capricorns के पार्टनर के लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। कुछ Capricorns के पार्टनर के लिए कोई जगह हो सकती है जो Capricorns आपके पार्टनर कहीं मिड जनवरी या जनवरी मंथ में छोड़ के आपके पास आगे आ रहे हैं। कुछ Capricorns के पार्टनर के लिए उनका कोई लव्ड वन, क्लोज वन हो सकता है जिसको छोड़ के इस रिलेशनशिप के लिए आ रहे हैं। और कुछ Capricorns, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, फिर से कहूँगी कि कुछ Capricorns के पार्टनर के लिए हो सकता है कि इस रिलेशनशिप को ही छोड़ कर वो कहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं या फिर आगे बढ़ रहे हैं। तो नटशेल में देखिए एट ऑफ कप्स का कार्ड किसी चीज़ को छोड़ के आगे बढ़ने की बात करता है और सब Capricorns के लिए फिर से मैं कहूँगी कि डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिसको Capricorns आपके पार्टनर छोड़ के आगे बढ़ रहे हैं। और देखिए कहीं हो सकता है कि उनको ऐसा लग रहा है कि भाई वो इंडिपेंडेंटली हर चीज़ को डील करना चाहते हैं, वो आपके ऊपर किसी भी चीज़ के लिए डिपेंडेंट नहीं होना चाहते हैं। और कहीं देखिए कुछ Capricorns के पार्टनर के लिए हो सकता है कि वो सिंगल रहना चाह रहे हैं, लेकिन देखिए ऐसा वो नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि you know फिर से वो इंडिपेंडेंटली रहना चाह रहे हैं, लेकिन अगेन मैं कहूँगी कि नहीं रह पा रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए अप इन द एयर का कार्ड कहता है कि वो बहुत ज़्यादा अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक स्टक एनर्जीज में हैं, जहाँ पे उनको लिटरली ऐसे लग रहा है कि भाई वो हवा में लटक गए हैं, ना तो वो इधर के रहे हैं ना वो उधर के रहे हैं। एंड अब देखते हैं Capricorns की जनवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जनवरी मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं टुगेदरनेस की बात करता है, कंपेनियनशिप की बात करता है, पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है, change of place, change of location की बात करता है, मैरिज की भी बात करता है, एंगेजमेंट की भी बात करता है। और देखिए आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड कुछ टाइम से या जनवरी स्टार्टिंग में कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भाई शादी, एंगेजमेंट आप लोग करना चाह रहे हैं, लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप लोग एक साथ हैं लेकिन फिर भी वो टुगेदरनेस, वो कंपेनियनशिप नहीं महसूस कर पा रहे हैं, फिर भी किसी लेवल पे एक डिस्टेंस आप लोगों को महसूस हो रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप लोग ये चीज़ चाह रहे हैं, यानी कि कंपेनियनशिप चाह रहे हैं, लेकिन एक कंपेनियनशिप नहीं रह पा रही है। इसी से ही रिलेटेड कुछ मसले, कुछ इश्यूज़ हैं। और देखिए कहीं फोर ऑफ वॉन्ड्स के नीचे सीक्रेट एडमायरर का कार्ड कहता है कि देखिए एक प्यार मोहब्बत है, लेकिन खुल के आप दोनों हो सकता है कि एक दूसरे को नहीं कह रहे हैं। अपनी एडमिरेशन या फिर मैं कहूँगी कि फीलिंग्स, इमोशंस, लव को लेकर एक सीक्रेसी आप लोग मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं। और कहीं मिड जनवरी के लिए यहाँ पे cactus heart guarded and five of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज रह सकती हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, कुछ Capricorns और उनके partner के बीच में आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं। नहीं तो इस रिलेशनशिप को ही लेकर अगेन मैं कहूँगी कुछ मसले, कुछ इश्यूज दिख रहे हैं। जो भी लोग आपके आसपास हैं वो इतने सपोर्टिव नहीं हो रहे, इतने कोऑपरेटिव नहीं हो रहे, या फिर किसी लेवल पे आप लोगों को कुछ अपोजिशन मिल रही है, या फिर से मैं कहूँगी कि आप दोनों के ही बीच में कुछ you know arguments हो रहे हैं, कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहे हैं। और देखिए कहीं एंड जनवरी के लिए यहाँ पे cloud nine and four of cups के कार्ड एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। और देखिए ये कार्ड्स यहाँ पे एक दो चीज़ें कहते हैं। क्लाउड नाइन का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि मन ही मन किसी चीज़ को लेकर बहुत एक हैप्पी एनर्जीज एंड जनवरी में इस रिलेशनशिप में आ रही हैं, लेकिन सरफेस लेवल पे आप दोनों किसी को जाहिर नहीं होने दे रहे, किसी को बता नहीं रहे हैं। और देखिए कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज कहीं एंड जनवरी में आ रही हैं, लेकिन Capricorns आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक फिर भी उतने खुश, उतने सेटिस्फाइड, उतने इमोशनली you know high energies में नहीं दिख रहे हैं। फिर से देखिए नटशेल में कुछ अच्छा जनवरी एंड में रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन Capricorns आप या आपके partner उतने एक्साइटेड, उतने एंथुजियास्टिक नहीं मुझे दिख रहे हैं, कहीं इमोशनली लो फील करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी, कोई अच्छी चीज़ भी आ सकती है, लेकिन कहीं आप अपने ही जोन में हैं और उस अच्छी चीज़ को नहीं देख पा रहे हैं। और देखिए Capricorns, अगर ऐसा हो तो देखिए ज़रूर आप you know check करके करेक्ट करें, क्योंकि क्या होता है ना कि कभी-कभी हमारा स्टेट ऑफ माइंड ठीक नहीं होता है और उसी स्टेट ऑफ माइंड से हम अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को मिस करते हैं और बाद में हम बहुत परेशान होते हैं। और कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि ऐसा हो भी रहा हो कि पीछे आपने कोई चीज़ मिस करी, आप उसके ऊपर इतना फोकस कर रहे हैं कि जो जनवरी एंड में अच्छी चीज़ आ रही है आप उसको नहीं देख पा रहे हैं। तो देखिए जो भी हो, थोड़ा सा अपने आप को इमोशनली बेटर फील कराएं, या फिर से मैं कहूँगी कि कुछ ऐसा करें जिससे कि एक एंथुजियाज़म, एक एक्साइटमेंट इस रिलेशनशिप में आए, जिससे कि आपका और आपके पार्टनर का स्टेट ऑफ माइंड बेटर हो, इमोशनली आप बेटर फील करें। और देखिए ऐसा आप करेंगे तो काफ़ी सारी चीज़ों को आप इम्प्रूव कर पाएंगे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए जनवरी 2022 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।